बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप सब बिल्कुल ठीक है। आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़े की रेसिपी लेके आई हूँ, तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है, तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज मैं बना रही हूँ Club Sandwiches, बहुत ज़्यादा मज़े के। Club sandwich बनाने के लिए यहाँ पे मैंने केचप ली थी, mayonnaise ली थी, cheese slices लिए थे। उसके बाद मैंने गाजर, खीरे, उस टमाटर और बंद गोभी ली थी कटी हुई। इनको अच्छे तरीके से मैंने काट लिया था छोटा छोटा, और मैंने लिए थे ब्रेड। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने चिकन को बॉईल करके छोटे छोटे पीसेस में काट लिया था और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे डाला है आयल। फ्लेम मैंने ऑन किया और हम अब चिकन को अच्छे तरीके से आयल के साथ भून लेंगे। दो तीन मिनट के लिए हमने इसको भूनना है। गला तो ये पहले ही बस थोड़ा सा हमने इसको फ्राई कर लेना है। ठीक है जी, दो तीन मिनट यहाँ पे हो गए हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने वन टीस्पून डाल दी थी चीनी, चिली फ्लेक्स, नमक डाला था हस्बे ज़रूरत, ब्लैक पेपर डाल दी थी। अब हमने ये जो मसाले डाले हैं इसको दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और कोई भी स्पाइसेस जो थे वो मैंने ऐड नहीं किया था। ठीक है, दो तीन मिनट हम इसको फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखें दो तीन मिनट हो चुके थे और चिकन भी बिल्कुल फ्राई हो चुकी थी। यहाँ पे मैंने ले ली थी ब्रेड। ब्रेड के जो किनारे हैं उनको हम कर देंगे अलग। ठीक है, ऐसे ही सारे ब्रेड के हम जो है किनारे निकाल लेंगे। यहाँ पे सारे ब्रेड के किनारे मैंने निकाल दिए थे। और ये जो चिकन वाला मिक्सचर हम रेडी करेंगे, इसके अंदर मैंने दो टेबल स्पून डाली थी mayonnaise और हम चिकन के साथ अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से हमने इसको कर लिया मिक्स। अब मैंने जो वेजिटेबल्स ली थी, सारी जो सब्जियां वो मैं एक बाउल के अंदर डाल दूँगी। और बंद गोभी मैंने ली थी एक कप और यहाँ पे मैं डालूँगी आधा कप। दो दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पे mayonnaise डाली थी और वन टेबल स्पून के करीब मैंने डाल दी थी केचप। इसको अच्छे तरीके से हमने कर लेना मिक्स वेजिटेबल्स के साथ। और अब मैंने यहाँ पे डाल दी है बंद गोभी, आधी आधी करके डालेंगे। अब यहाँ पे मैंने सारी नहीं डालूंगी, एक कप लिए तो आधा कप हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छे तरीके से हमने इसको मिक्स कर लेना। तो ये भी मिक्सचर हमारा तैयार था, दोनों मिक्सचर हमारे रेडी थे। अब ब्रेड ले लेते हैं, mayonnaise ऊपर लगा लेंगे ब्रेड्स के ऊपर। आप चाहें तो आप बटर भी लगा सकते हैं। तो mayonnaise मैंने ब्रेड्स के ऊपर लगा दी थी। अब पहले हम चिकन वाला जो मिक्सचर था वो लगाएंगे। आप जितना चाहें अपनी पसंद के हिसाब से इसको लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने चिकन लगा दिया ऊपर, ये देखें जी।
और कुछ केचप पर लगा देंगे थोड़ी सी। अब हमने ऊपर ब्रेड रख दी है एक और। अब फिर mayonnaise लगाएंगे। मैंने mayonnaise भी यूज़ की थी, उसके बाद स्प्रेडेबल चीज़ भी यूज़ की थी डिफरेंट टेस्ट आने के लिए। तो अब जो वेजिटेबल वाला मिक्सचर था वो हम ऊपर लगा देंगे। तो ये सैंडविचेस बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा मज़े के बनते हैं और हेल्दी भी हैं। इसमें वेजिटेबल्स भी है, chicken भी है, बटर सारा कुछ इसमें ऐड। अब हम थोड़ी सी बंद गोभी कटी हुई ऐसे ही ऊपर रख देंगे और एक और ब्रेड उसके ऊपर जो है लगाएंगे mayonnaise या फिर बटर, और हम फिर ऊपर एक रख देंगे। और जी ये है हमारे पास cheese slices। हम इसको मैं ऐसे रखूँगी, ठीक है। मैंने आधा काट लिया था और अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा लगाऊंगी बटर। ये मैंने बटर लगाया है साइड्स पे, और जो आधा कटा वो भी मैं ऐसे करके रख दूँगी और ऊपर लगा देंगे हम फोर्थ वाला ब्रेड। तो तीन लेयर्स हमारे पास वाला ये Club sandwich है, तीन लेयर्स मैंने बनाई थी। तो अब हम इसको पैन के अंदर रखेंगे। मैंने बटर लगाया था थोड़ा सा पैन पे और इसको हमने हल्का सा ब्राउन कर लेना है, कलर दे लेना इसको थोड़ा सा। बिल्कुल आपने फ्लेम जो है वो लो रखनी है, हाई फ्लेम नहीं करनी। तो ये देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छा सा कलर आ चुका था। तो ये देखिए जी, अब हम इसको काटेंगे। आप देखें जी इतना मज़े का तैयार था Club sandwich। इसमें वेजिटेबल्स भी है, chicken भी है, बटर भी है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो I hope आपने इस रेसिपी को एंजॉय किया होगा। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना और मुझे अपना फीडबैक भी देना है। तो अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।